Hello and welcome back. Thanks a lot हमारी वीडियो को इतना लाइक करने के लिए और धेर सारा प्यार देने के लिए viewers viewers आज हम बात करेंगे हैपटाइटिस B के बारे में ये एक liver infection की problem है जो की हैपटाइटिस B virus की विज़े से होती है इसकी दवा बहुत महंगी रहती है और ये mostly लोग बाहर से खरीते हैं बट अब ये दवा मंडल इस तरफ पर available है यानि मंडल के जिला स्पताल में available है जिने आप district कहते हैं या district hospital कहते हैं जिला सरकारी स्पताल कहते हैं उसमें जो मंडल का जिला स्पताल है उसमें ये दवा पहुच चुकी है और कुछी दिनों में ये आपको वहां से मिलने लगेगी तो अगर कोई भी patient habitat is B का है जो की बाहर से दवा ले रहा है तो वो अपने नजदी की मंडल के जिला स्पताल में contact कर सकता है और वहां से ये दवा free of cost ले सकता है तो government जो भी program चलाती है एक साथ सभी states में चलाती है तो I hope कि ये सारे states में इसी तरीके से शुरू किया गया होगा आप जिस भी state में रहते हैं एक बार अपने मंडल के अस्पताल में जुरूर contact करें और वहां पता करें कि ये दवा available होई है या नहीं और basically ये दवा फिलहाल UP में तो available हो चुकी है और यहां जल्दी ही मरीजों को मिलने लगेगी वेल अब हम next वीडियो में बात करेंगे पैरो में जो infection हो जाता है जो पैरो की जो उगलिया होती है गायों में अंदर जो infection हो जाता है उसके बारे में उसके treatment और उसकी medicine के बारे में अगले बार बात करेंगे और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने कहा है कि वो personal level पर बात करना चाहते हैं फोन कॉल से तो directly तो फोन कॉल से नहीं लेकिन आप एक app पर आके बात कर सकते हैं जिसका नाम call me for app है आप डाउनलोड करिए और डाउनलोड करने के बाद उसके search option में जैसे आप हमारा channel सर्च करेंगे आप हमसे फिर बात कर सकते हैं तो next video में फिर मिलते हैं एक नए वीडियो बात कर सकते हैं and keep smiling see you in next video